हेलो दोस्तों, मैं माला Manu ki sweetgarden में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। Moss rose, Portulaca, seven o'clock, संजीवनी बूटी, लक्ष्मण बूटी, बहुत सारे नामों से इस प्लांट को जाना जाता है। बहुत ही खूबसूरती से गर्मी भर इसमें फ्लावर खिलता है दोस्तों। बेस्ट डब्बे में हमने लगाया है। ये देखिए,
हार्पिक का ऐसा डब्बा है जो हर घर में यूज होता है, तो इस हार्पिक के डब्बे को मैं कभी नहीं फेंकती हूँ। इसे मैं हाफ कट करती हूँ और इसे डिज़ाइन बना करके या सिंपल ही उसमें प्लांट लगा देती हूँ। डेढ़ महीने पहले मैं ये प्लांट दोनों में लगाई थी, पानी वाले बोतल में और हार्पिक के डब्बे में, और बहुत ही खूबसूरती से फ्लावर खिलता है। ये कोई जगह भी नहीं लेता है, आपके पास स्पेस नहीं है तो इसे हैंग करके भी आप बहुत आसानी से लगा देंगे और बहुत सारे फ्लावरिंग करते हैं।
डिस्पोजेबल पानी वाला ये बोतल को मैं आधी कट की हूँ और इसमें देखिए कैंची के सहारे मैं होल बना रही हूँ। कैंची में आगे में बहुत ज़्यादा नुकीला होता है, धारदार, इसे बहुत ही आसानी से होल बन जाता है। जितने भी प्लास्टिक के और पानी के डब्बे होते हैं सभी को मैं इसी से होल बनाती हूँ और बहुत ही आसानी से होल बन जाता है। छः सात मैं होल इसमें बनाई हूँ और इसमें अब मैं मिट्टी रेडी करूँगी। इस तरह से आप होल बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से कैंची से बन जाता है। मिट्टी मैं अपने गार्डन का तीस परसेंट ली हूँ, तीस परसेंट मैं इसमें रेत मिलाई हूँ। इसमें मैं, अ, चालीस परसेंट में मैं लकड़ी का भूसी डिकम्पोस्ट किया हुआ मिलाई हूँ और मस्टर्ड चूर्ण दी हूँ। थोड़ा सा मैं किचन वेस्ट मिलाई हूँ और साफ फंगिसाइड मिला करके मैं पहले ही रेडी करके रखी थी, तो इसमें मैं थोड़ा सा अभी रेत सिर्फ मिलाई हूँ दोस्तों। इस तरह से वेल ड्रेन आप मिट्टी बनाएंगे तो आपके सभी प्लांट बहुत अच्छे से लग जाएंगे और बहुत हल्का भी ये पॉट हो, बन के रेडी होता है। तो देखिए मैं इसमें मिट्टी रेडी कर रही हूँ और ऊपर से एक इंच छोड़ करके मैं इसमें मिट्टी रेडी की हूँ। फिर मैं पानी डाल दी इसमें और कुछ देर मैं इसको ये छोड़ दी हूँ। पानी जब तक सेट होगा तब तक मैं प्लांट का कटिंग करूँगी और इसमें प्लांट लाऊंगी। हार्पिक का डब्बे को भी मैं इसी तरह हाफ कट की, फिर उसमें मैं होल बनाई और इसमें एकदम बहुत छोटा-छोटा ऊपर का टिप लेकर के Moss rose का मैं इसमें लगा दी थी डेढ़ महीने पहले। और तो देखिए एक महीने में इसमें फ्लावर बहुत अच्छे से खिलने लगा। इसके ब्रांच भी बहुत लंबे-लंबे हो गए थे और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हो रहा था, तो मैं इसे समय-समय पे कट भी करती रहती हूँ। तो आ, ऊपर से आप इसका कटिंग करते रहेंगे तो ये बहुत ज़्यादा घना भी हो जाता है और बहुत सारे इसमें फ्लावर भी खिलते हैं। इस तरह से मैं बहुत सारे डब्बे को जो वेस्ट होते हैं उसे हैंग कर देती हूँ प्लांट लगा के, तो कोई स्पेस भी नहीं लेता है और बहुत खूबसूरत भी लगता है। देखिए इस तरह से हार्पिक के डब्बे को मैं कटिंग करके प्लांट लगाई हूँ। तो देखिए पानी सेट हो गया, अब मैं इसे होल बना दी हूँ और जितने मुझे प्लांट लगाना है उसे मैं अच्छी तरह से इसमें होल बना दी हूँ। और होल बनाने के बाद देखिए इस डब्बे का जो प्लांट है वो इसका जो ब्रांच है बहुत बड़ा बड़ा हो गया है, तो इसे मैं कट करूँगी और दो इंच के बराबर मैं इसमें से कट करूँगी। इसी से मैं बहुत सारा कटिंग ले लूँगी और इस डब्बे में सभी कटिंग को बहुत अच्छी तरह से लगा देना है। आप छोटा छोटा कटिंग लेंगे तो भी बहुत आसानी से लग जाता है, बड़ा कटिंग भी बहुत आसानी से लग जाता है, रूट से भी लग जाता है और सीड से भी आप इस प्लांट को रेडी कर सकते हैं। जो फ्लावर खिला हुआ है उसी के नीचे इसका सीड बनता है। सीड बहुत छोटा छोटा है, जब फ्लावर सूख जाते हैं तो इसके नीचे से आप सीड निकाल सकते हैं और प्लांट रेडी कर सकते हैं। तो देखिए हमने बहुत सारा इसमें से कटिंग ले लिया और जितने भी हमने होल बनाए सभी में मैं कटिंग लगा दूँगी। ये कटिंग बहुत छोटा है, बहुत छोटे से ही इसमें फ्लावर खिलने लग जाता है दोस्तों। जब इसका ब्रांच बड़ा होने लगे तो आप इसे कट करते रहेंगे तो बहुत ज़्यादा घना भी हो जाएगा। तो मैं इसे कटिंग लगा दी हूँ और मैं अक्सर कटिंग लगाती हूँ तो हल्दी पानी का यूज करती हूँ, चाहे कोई प्लांट रिपोर्ट करती हूँ तो हल्दी पानी का यूज करती हूँ, लेकिन अभी मैं सादा पानी दूँगी क्योंकि मैं इसमें साफ फंगिसाइड पाउडर मिला चुकी हूँ।
तो देखा आपने, बहुत ही आसानी से ये प्लांट कटिंग से लग जाता है दोस्तों। घर में आपके बहुत सारे डब्बे बेकार हो जाते हैं, बहुत सारे पॉलीथीन बेकार हो जाते हैं, हार्पिक के डब्बे आते रहते हैं, उसे फेंकने से अच्छा है कि यूज कीजिए और जब इसमें से फ्लावर खिलेंगे तो आपको भी बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगा। देखिए बहुत सारे पॉलीथीन घर में आते हैं जिसे हम फेंक देते हैं और डेली ही हमारे घर में कुछ ना कुछ पॉलीथीन आते रहते हैं, तो उसे भी मैं यूज करती रहती हूँ, उसमें भी मैं प्लांट लगा देती हूँ। और देखिए इसमें फ्लावर खिल रहे हैं। फर्टिलाइज़र के रूप में मैं प्याज हर घर में यूज होता है तो प्याज का छिलके का मैं यूज करती हूँ। प्याज के छिलके को मैं एक गिलास पानी में फूलने के लिए छोड़ दी और दो दिन तक मैं इसे पानी में फूलने देती हूँ। फिर इसे छान करके इसमें मैं एक गिलास पानी, सादा पानी मिलाई और इस पानी को मैं अपने प्लांट में महीने में एक बार डाल देती हूँ। तो हमारे प्लांट में बहुत सारे फ्लावर इसी से आने लगते हैं दोस्तों। बहुत ही बढ़िया होता है ये प्याज के छिलके का पानी। तो देखिए मैं इसे हैंग कर रही हूँ, कोई जगह भी नहीं लगा और देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। आपके बाहर, घर के बाहर से कोई यदि गुजरता रहता है और इस तरह से प्लांट टंगा रहता है और उसमें बहुत सारे फ्लावर खिले रहते हैं तो बाहर के लोग भी देखते हैं तो उन्हें भी अच्छा लगता है और आपको तो अच्छा लगेगा ही दोस्तों। इस तरह से कोई भी प्लांट आप बहुत ही आसानी घर के कबाड़ से आप बहुत ही बढ़िया जुगाड़ कर सकते हैं दोस्तों। तो देखिए हमने कोई स्पेस भी नहीं लिया, आगे में हैंग कर दिया और कितना खूबसूरत लग रहा है। इसे देख के भी आपको बहुत ज़्यादा सुकून और शांति मिलेगी दोस्तों। तो इस तरह से आप प्लांट लगाइए और बहुत ज़्यादा खुश रहिए। कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर करें। साथ ही साथ बेल बटन को भी दबा ले और फुल वीडियो वॉच करें दोस्तों। फिर मिलती हूँ। Okay, bye bye, take care, happy gardening.